Hello everyone, welcome to Tech Sharmit. आज के सेशन में हम COBOL से रिलेटेड एक और टॉपिक कवर करेंगे, जिसमें हम देखेंगे कि किस तरह से हम Subtract Statement का यूज़ करते हैं। आप Subtract Statement बोल सकते हो, सब्ट्रैक्ट वर्ब बोल सकते हो, ये दोनों जो टर्म है वो यूज़ होती है सब्ट्रैक्ट कीवर्ड के लिए, ठीक है। अब होता क्या है इससे, जैसे अगर हम पहले वाले सेशंस की बात करें तो इससे पहले वाले सेशंस में हमने काफ़ी सारे एग्जाम्पल देखे थे ऐड कीवर्ड के, है ना। तो ऐड ऑपरेशन के लिए हम ऐड कीवर्ड का यूज़ करते हैं। अब हम बात करेंगे सब्ट्रैक्ट कीवर्ड का। बट क्वेश्चन ये है कि क्या इसमें थोड़ा डिफरेंस होता है? बिल्कुल, इनके syntax में काफ़ी डिफरेंस होता है, इसीलिए इसको सेपरेटली समझना भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि प्रोजेक्ट्स में आपको मिलेंगे ऐसे कई कंडीशन जहाँ पे आपको ऐड और सब्ट्रैक्ट का यूज़ करना है। ऑल्दो आप लोग उसको यूज़ कर सकते हो इजीली, बहुत इवन कोड तो नेट से भी अवेलेबल मिल जाएगा, बट आपको रिक्वायरमेंट समझना इंपॉर्टेंट है और उसकी वर्किंग समझना आना चाहिए कि क्या एक्चुअल में हमारा रीज़न है जिसकी वजह से हम उसको यूज़ कर रहे हैं। अगर एक बार आपको ये चीज़ क्लियर हो जाएगी तो फिर आप इजीली कोड तो कहीं से भी आप क्रिएट करके बना सकते हो, ठीक है। बट मेन पॉइंट ये है कि कैसे हम उसको समझ रहे हैं, हमारे पास आउटपुट में क्या हमें पता है कि कौन सी चीज़ क्यों आ रही है, ये सब चीज़ें हमें पता होना चाहिए, ठीक है। तो हर बार की तरह सेम वे में ही हम अपने टॉपिक को प्रोसीड करेंगे। सबसे पहले मैं आपको वॉक थ्रू कराऊंगा अपने प्रोग्राम से, जहाँ पे हमने कुछ कोड लिखा हुआ है, उस कोड को समझेंगे क्या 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 उसमें चीज़ें हमने इम्प्लीमेंट की, मॉडिफाई की है, और फिर देखेंगे कि कैसे हम subtraction operation परफॉर्म कर सकते हैं COBOL प्रोग्राम के Subtract Statement के थ्रू, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने ऑलरेडी प्रोग्राम बनाया हुआ है टेस्ट पीजीएम वन नेम से, इसको मैं एडिट मोड में ओपन कर रहा हूँ, ठीक है। अभी अगर आप यहाँ पे देखो तो सबसे पहले हमने क्या रखा हुआ है, आइडेंटिफिकेशन डिवीजन ब्लॉक। क्या होता है आइडेंटिफिकेशन डिवीजन ब्लॉक? जब भी हम हमारे प्रोग्राम रिलेटेड कोई इंफॉर्मेशन, प्रोग्राम आइडेंटिटी रिलेटेड कोई इंफॉर्मेशन कोड में अगर सोर्स में स्टोर करने वाले हैं तो वो सारी कहाँ स्टोर होगी, आइडेंटिफिकेशन डिवीजन ब्लॉक के अंदर, ठीक है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो हमारे पास दो एंट्रीज ऑलरेडी है, एक है प्रोग्राम आईडी जो शो कर रहा है टेस्ट पीजीएम वन, या आप बोल सकते हो प्रोग्राम का नेम। तो यहाँ पे इसको हम एडिट करेंगे, ठीक है। तो ये क्या डिनोट करेगा, टेस्ट पीजीएम वन मतलब प्रोग्राम का नेम। दूसरी अगर बात करें तो दूसरे में है हमारे पास क्या, ऑथर। ऑथर क्या होगा, ऑथर का नेम, कि जिसने भी ये प्रोग्राम को राइट किया उसका नेम आ गया ऑथर नेम, जैसे अभी यहाँ पे आ रहा है Tech Sharmit. तो हमारे पास दो चीज़ें हो गई, एक क्या प्रोग्राम आईडी और दूसरा हो गया ऑथर नेम। अब हम क्या करेंगे, ये दोनों चीज़ तो हमारे पास आ गई। सिमिलरली अगर आपके पास कोई ऐसी और भी इंफॉर्मेशन है जो प्रोग्राम की आइडेंटिटी रिलेटेड है और आपको लगता है कि वो इसमें मेंशन होनी चाहिए तो वो आप कर सकते हो, बट इस पर्टिकुलर एग्जांपल के लिए मैं खाली यही दो इन्फॉर्मेशन के साथ में प्रोसीड कर रहा हूँ।
अब इसके बाद में लाइन नंबर फाइव से लेकर लाइन नंबर सेवन तक हमारे पास तीनों कमेंटेड लाइन है। तो अगर आप इस लाइन्स को देखो, फर्स्ट पोजीशन से आप इसका काउंट लो तो one two three four five six seven, ठीक है, ये सेवन्थ पोजीशन है। तो सेवन्थ पोजीशन पे हम क्या रख रखे हैं, एस्ट्रिक रख रखे हैं, है ना। तो इसके बाद जो भी आप लिखोगे वो एज ए कमेंट ही कंसिडर होगा, ठीक है। तो ये सेवन्थ पोजीशन है, इसके बाद अगर आप कुछ भी लिखते हो तो वो अपना कमेंट लाइन ही कंसिडर होगा, ठीक है। यहाँ पे अगर अपन देखें तो हमारे तीनों कमेंट लाइन हमने क्यों ऐड किए हैं, जस्ट आपके टॉपिक का नेम शो करने के लिए, है ना। ऑल दो कमेंट रिकमेंडेड रहता है, हमेशा आपको लिखना चाहिए, कोई भी आप कोड लिख रहे हो तो वहाँ पे कमेंट आपका प्रॉपर मेंशन होना चाहिए, ठीक है। आगे देखते हैं, आगे कोड में हमने क्या किया है। कोड में आगे हमने सबसे पहले स्टार्ट किया हुआ है डेटा डिवीजन। डेटा डिवीजन के अंदर हमने वर्किंग स्टोरेज सेक्शन बनाया है। ये वो सेक्शन होता है जिसके अंदर हम हमारे प्रोग्राम में यूज होने वाले सभी वेरिएबल्स को डिक्लेयर करते हैं, ठीक है। तो थ्रू आउट द प्रोग्राम जितने भी वेरिएबल्स आपको यूज करने हैं वो सारे डिक्लेयर कहाँ पे होंगे, वर्किंग स्टोरेज सेक्शन के अंदर, जो डेटा डिवीजन में होता है। इस पर्टिकुलर एग्जांपल के लिए मैं बस दो वेरिएबल्स का यूज कर रहा हूँ, इसीलिए मैंने यहाँ पे दो वेरिएबल डिक्लेयर किए, प्रॉफिट वन और प्रॉफिट टू। बट डिपेंड करता है आपके सिचुएशन हो सकता है अलग हो, तो उस केस में हम क्या करेंगे, और भी वेरिएबल्स इंक्लूड कर लेंगे अगर आपको और वेरिएबल्स का नीड है। एक पॉइंट और मैं ये मेंशन करूंगा कि आप लोग जैसे यहाँ पे देख रहे हो ये जो कमेंट्स है वो वाइट कलर में आ रहे हैं, हो सकता है आपके में वो नहीं आए क्योंकि इसके लिए मैंने कुछ एडिशनल सेटिंग्स अप्लाई किए हुए हैं इस पर। तो अगर नहीं भी आता तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपका वो वर्क वैसे ही करेगा, बस वो कलर का डिफरेंस है। वो हो सकता है आपके डिफ़ॉल्ट कलर पे आए, अगर आप green screen use green colour use कर रहे हैं तो ग्रीन आएगा, है ना। तो वो डिपेंड करता है कि आप कौन सा कलर यूज़ कर रहे हो, उस अकॉर्डिंग वो आपको लाइन दिखाएगा। जैसे नॉर्मल टेक्स्ट आता है वैसे ही वो आएगा, ठीक है। ऑल राइट, तो अभी देखते हैं वेरिएबल डिक्लेरेशन क्या हुआ है, क्या हमने वैल्यूज वगैरह पुट करी है इसमें। तो सबसे पहले वेरिएबल डिक्लेरेशन में हमने पास किया जीरो वन। जीरो वन क्या करता है, हायर डेटा हायरार्की है ये, जो लेवल नंबर है ये, है ना। जीरो वन क्या है, लेवल नंबर, जो हायर डेटा हायरार्की को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। इसके बाद में हमने लिखा वेरिएबल नेम और डेटा नेम। ये कौन सा नेम होता है, जब भी आपको इस प्रोग्राम को through out the program access करना है, इस वेरिएबल को, है ना, जब भी इस वेरिएबल को आपको through out the program access करना है तो आप इसी के नेम से इसको एक्सेस करोगे, ठीक है। तो हमेशा ये भी मेक श्योर करना पड़ता है कि एक वेरिएबल का यूनिक नेम ही होना चाहिए, दोबारा अगर आपने इसको रिपीट किया तो वो आपको कंपाइलेशन एरर थ्रो करेगा, ठीक है। तो ये चीज़ हमें पता होनी चाहिए कि हमारे पास जो वेरिएबल नेम है वो यूनिक है।
ये हो गया हमारा वेरिएबल का नेम। फिर हमारे पास आता है पीआईसी। पीआईसी क्या करता है, पिक्चर क्लॉज को डिनोट करता है। ये हमारा पीआईसी हो गया पिक्चर क्लॉज। फिर हमने लिखा है नाइन ऑफ फोर, नाइन मतलब न्यूमेरिक और फोर मतलब डिजिट। तो ये अप टू फोर डिजिट होल्ड कर सकता है किसके अंदर, प्रॉफिट वन वेरिएबल में। और यहाँ पे वैल्यू क्लॉज हमने यूज किया। वैल्यू क्लॉज जो है वो एक ऑप्शनल क्लॉज है। इस क्लॉज को आप तभी यूज करते हो जब आपको कोई वैल्यू इसमें इनिशियलाइज करनी हो डिक्लेरेशन के टाइम, अदरवाइज आप इस पोर्शन को स्किप भी करा सकते हो। बट इस एग्जाम्पल के लिए मैं इसको यूज कर रहा हूँ, है ना। तो यहाँ पे आप देखोगे वैल्यू क्लॉज है हमारे पास, जिसमें हमने वैल्यू क्या रखी हुई है, फिफ्टी रखी हुई है, ठीक है। तो इस वेरिएबल में फिफ्टी वैल्यू इनिशियलाइज हो गई। लाइकवाइज अगर हम सेकंड देखें, सेकंड रो में हमने प्रॉफिट टू वेरिएबल डिक्लेयर किया हुआ है, जहाँ पे लेवल नंबर है हमारे पास zero one, higher data hierarchy को शो कर रहा है। वेरिएबल का नेम हो गया प्रॉफिट टू और P I C nine of four हमारा हो गया वेरिएबल, पी आई सी हो गया पिक्चर क्लॉज, नाइन ऑफ फोर हो गया हमारा न्यूमेरिक डेटा टाइप जो फोर डिजिट होल्ड कर सकता है। फिर हमने लिखा है वैल्यू क्लॉज जो सेम वैल्यू को होल्ड कर रहा है फिफ्टी। तो आप चाहो तो अगर आप वैल्यू चेंज करना चाहो वो भी पॉसिबल है, बट अभी के लिए मैं सेम ही वैल्यूज के साथ मूव कर रहा हूँ, दोनों में फिफ्टी है। इसके बाद लाइन नंबर फिफ्टीन पे हमारा प्रोसीजर डिवीजन स्टार्ट होता है। प्रोसीजर डिवीजन के अंदर हम हमारे प्रोग्राम का मेन लॉजिक पार्ट लिखते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, देखो मॉडिफिकेशन करने से पहले एक्चुअल वैल्यू क्या थी वो भी प्रिंट करना इंपॉर्टेंट है, उससे आप लोगों को और प्रॉपरली शो होगा कि पहले क्या था बाद में क्या हुआ, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने एक डिस्प्ले कमांड चलाया, display profit one value before any modification, और वहाँ पे अपेंड कर दिया प्रॉफिट वन को। उसी तरह से सेकंड डिस्प्ले कमांड चलाई, profit two value before any modification, और यहाँ पे आ गया प्रॉफिट टू वेरिएबल, ठीक है। ये दोनों वेरिएबल, ये दोनों कमांड क्या करेगा, जैसे ही हम ये दोनों कमांड एग्जीक्यूट करेंगे तो हमारी प्रॉफिट वन और प्रॉफिट टू की वैल्यू प्रिंट हो जाएगी स्क्रीन पे विदाउट एनी मॉडिफिकेशन, ठीक है। फिर हम क्या कर रहे हैं, लाइन नंबर ट्वेंटी पे, लाइन नंबर ट्वेंटी पे हम एक लिटरल को डायरेक्टली यूज कर रहे हैं subtraction परफॉर्म करने के लिए। तो सबसे पहले आपको ये कीवर्ड यूज करना पड़ेगा सब्ट्रैक्ट, फिर आपको वो वैल्यू की कौन सी वैल्यू सब्ट्रैक्ट करनी है, तो हम यहाँ पे लिख देते हैं फाइव, कहाँ से, फ्रॉम प्रॉफिट वन। अब एक चीज आपको यहाँ पर डिफरेंस पता होना चाहिए कि लास्ट सेशन मतलब जब हमने ऐड ऑपरेशंस परफॉर्म किए थे तब हम वहाँ पे टू लिखते थे, है ना, add five to profit one. But अब आप ऑब्वियसली अगर आप subtraction कर रहे हो तो आपको फ्रॉम लिखना पड़ेगा, बट कई लोग क्या करते हैं उसी syntax को फॉलो करते हैं, इसीलिए हम हर सेशन को सेपरेट डिस्कस कर रहे हैं ना। अपन को लगता है ऐसा है कि ये इजी टॉपिक है, हो जाएगा, बट सिंटेक्सेस में डिफरेंस होते हैं। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो subtract five from profit one, तो ये क्या करेगा, प्रॉफिट वन में से फाइव को सब्ट्रैक्ट कर देगा। फिर हम क्या कर रहे हैं, डिस्प्ले करा रहे हैं profit one value after five is subtracted और प्रिंट करा रहे हैं उस वैल्यू को प्रॉफिट वन।
ठीक है, तो ये हो गई हमारी वैल्यू यहाँ पे प्रिंट। उसी तरह से अगर हम सब्ट्रैक्ट का सेकंड सिनेरियो देखें तो यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं प्रॉफिट वन को कहाँ से, प्रॉफिट टू से। तो इसका जो भी आउटपुट होगा वो प्रॉफिट टू में ही स्टोर होगा, है ना, क्योंकि अभी तक हमने कोई रिजल्ट वेरिएबल यूज़ नहीं किया। वो भी मैं आपको बताऊंगा आने वाले सेशंस में कि कैसे रिजल्ट वेरिएबल यूज़ होते हैं सब्ट्रैक्ट के साथ में, क्या क्या और पॉसिबल चीज़ें हैं इसमें, वो अपन देखेंगे। ठीक है, तो अभी हमने क्या किया, लाइन नंबर 26 पे सब्ट्रैक्ट किया प्रॉफिट वन को प्रॉफिट टू से और उसका जो आउटपुट आया उसको स्टोर कर दिया अपने प्रॉफिट टू वेरिएबल में ही, है ना। ये डिफरेंस ऐसे ही समझ में आता है कि प्रॉफिट वन को सब्ट्रैक्ट किया प्रॉफिट टू से और जो सेकंड वेरिएबल होता है उसी में वैल्यू स्टोर हो जाती है। फिर डिस्प्ले करा रहे हैं profit two value after profit one is subtracted और प्रॉफिट टू प्रिंट हो जाएगा, स्टॉप रन आ जाएगा प्रोग्राम को टर्मिनेट करने के लिए। ठीक है, तो कंप्लीटली इसको सेव करते हैं, फाइल करके कंपाइल करेंगे, कॉल करेंगे। तो पहला आउटपुट हमारे पास क्या आया, profit one value before any modification 50 जो करेक्ट है, profit two value before any modification 50 correct है, profit one value after five is subtracted. तो देखो 50 था, 5 सब्ट्रैक्ट हुआ 45। इसीलिए मैं आपको पहले मॉडिफिकेशन बिना भी डेटा दिखा रहा हूँ जिससे आपको अब क्लियर हो जाएगा ना कि 50 था अब हो गया 45। एंटर किया, अब profit two value after profit one is subtracted 5। अब आप में से यहाँ पे कुछ लोग कंफ्यूज हो रहे होंगे कि ये 5 क्यों आ रहा है, है? तो इसके लिए आप देखो अभी हमारे पास प्रॉफिट वन में वैल्यू कितनी पड़ी है 45, इसमें कितनी है, तो इसको इससे कंपेयर, मतलब ये मत सोचो कि 50 माइनस 50 होगा, क्योंकि हमने मॉडिफिकेशन करके अब जो हमारा लेटेस्ट डेटा था वो था 45, तो अब क्या होगा 45 माइनस होगा 45 और ये 50 कंसिडर होगा और उसके बाद में जो आउटपुट आएगा वो हमारा आएगा 5। ठीक है, तो इस तरह से जब भी, बट आप लोग एक चीज़ का ध्यान रखना कि वो ग्रेटर वैल्यू पहले और स्मॉलर वैल्यू बाद में से, उसमें से सब्ट्रैक्ट करें ग्रेटर वैल्यू में से, अदरवाइज वो साइनिंग वगैरह का इशू होगा। बट ओवरऑल आप आई थिंक subtraction सब जानते हैं तो आप लोग इसको इजीली परफॉर्म कर पाओगे। ठीक है, तो आज के सेशन के लिए इतना ही था। नेक्स्ट सेशन में हम बाकी टॉपिक डिस्कस करेंगे। So thank you for watching tech Sharmit.